ये कहानी Bryn नाम की एक लड़की की है, जो अपने घर में बिल्कुल अकेली रहती थी। इसका घर टाउन से बाहर होता है। Bryn की मॉम की मौत के बाद इसका इस दुनिया में कोई भी नहीं था, तो इसलिए ये अकेले ही रहा करती थी। उसकी मॉम का एक सपना था टाउन का मॉडल बनाने का, जो कि Bryn अब उसे पूरा करना चाहती थी। उसने अपने टाउन का पूरा मॉडल तैयार किया था, जिसे ये वक्त के साथ साथ ठीक भी करती रहती और कुछ तब्दीलियाँ भी। Bryn अपना गुजारा करने के लिए कपड़े सिया करती थी। एक दिन जब कपड़े सीने के बाद उन्हें देने जा रही थी तो उसे अपने घर के बाहर अजीब सा दायरा बना हुआ दिखाई देता है, जिसे वो पानी से मिटाने की कोशिश भी करती है मगर नहीं कर पाती। अब खैर वो गाड़ी चलाकर टाउन की तरफ निकल जाती है। रास्ते में उसे एक लड़का मिलता है जिसे वो पसंद किया करती थी, मगर जब वो गाड़ी रोककर उसकी तरफ देखती है वो लड़का वहाँ से चला गया था। यहाँ पर हमें पता चलता है कि टाउन के लोग Bryn को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे, इसलिए उसका घर टाउन से बाहर था। आखिर ऐसी क्या वजह थी जिसका पता हमें आगे जाकर चलेगा। Bryn भी यहाँ पर आना तो नहीं चाहती थी, मगर टाउन में आना उसकी मजबूरी थी, क्योंकि यहाँ के कब्रिस्तान में उसकी मॉम दफन थी, इसलिए हर बार वो अपनी मॉम की कब्र पर लाजमी जाती। तभी जब ये उधर जाती है तो उधर भी बहुत से लोग थे। Bryn जब उन्हें हाय बोलती है तो कोई भी बेचारी का जवाब नहीं देता, सभी उसे इग्नोर कर रहे थे, मतलब कोई भी उस पर तवज्जो नहीं देता। अब रास्ते में जाते हुए इसे अपनी बचपन की दोस्त मॉड के मॉम डैड दिखाई देते हैं, जिन्हें देखकर ये छुप जाती है। यहाँ पर ये बात तो साफ थी कि इसका टाउन में आना बिल्कुल मना था। Bryn खुद अकेली नहीं रहना चाहती थी, बल्कि ये उसकी मजबूरी थी। अब वो घर आकर अपनी बचपन की दोस्त मॉड को खत लिखती है। तभी उसके घर पोस्टमैन डाकिया आता है, जो एक बॉक्स देने आया था, जिसमें एक छोटा सा स्कूल था जो इसने अपने टाउन के मॉडल के लिए मंगवाया था। वो स्कूल को अपने मॉडल में रखकर बहुत खुश होती है। इसी तरह हंसते खेलते वो अपने खत को भी पूरा करती है, जो कि मॉड को लिख रही थी वो, जिसमें अब ये लिखती है, मॉड मैं जानती हूँ मैं खुद को कभी भी माफ नहीं कर पाऊंगी और मैं तुम्हें हर वक्त याद करती हूँ। इसके घर में मॉड की तस्वीरें भी थी जो सिर्फ उसके बचपन की थी। क्या मॉड कहीं पर चली गई थी? आखिर मॉड का राज क्या था? अब इन सब बातों के बारे में हमें आगे जाकर पता चलेगा। एक रात Bryn जब सो रही होती है तभी अचानक से उसके घर की सारी लाइट्स जल जाती हैं, मगर Bryn अब भी सो रही थी। कुछ देर के बाद सारी लाइट्स बंद भी हो गई थी। तभी बाहर से किसी चीज के गिरने की आवाज आती है, जिसकी आवाज सुनकर Bryn जाग गई थी। वो आवाज दरअसल बाहर से डस्टबिन गिरने की थी। जब Bryn उसे ठीक करने के लिए जाने के लिए लाइट जलाती है तो ये क्या, उसके घर की कोई भी लाइट नहीं जलती। जब वो नीचे आती है तो देखती है उसके घर का दरवाजा खुला था और उसके घर में एक अजीब सा क्रिएचर घूम रहा था। Bryn जब गौर करती है तो उसे पता चलता है कि वो कोई क्रिएचर नहीं बल्कि alien था। उसने भी Bryn को देख लिया था, इसलिए अब वो उसका पीछा करता ऊपर की तरफ आ जाता है। Bryn जल्दी से भागकर अपने कमरे में बेड के साइड पर छुप गई थी। वो alien जब Bryn के कमरे में पहुंचता है तो वो बेड के नीचे जाकर छुप जाती है। उसने करीब से उस alien के पाँव देखे थे जो बहुत ही अजीब थे। खैर जब उस alien को कोई नहीं मिलता वो खिड़की से बाहर निकल जाता है। अब Bryn जल्दी से खिड़की को बंद करती है। तभी उसे महसूस होता है कि जैसे वो alien उसकी छत पर चल रहा हो, इसलिए वो अब जल्दी से नीचे जाकर अपने दरवाजे को भी बंद कर लेती है। तभी उसके घर की सारी लाइट्स जलने बुझने लगती हैं। जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस थी वो भी खुद ब खुद चल रही थी। ये सब देखकर Bryn पुलिस को कॉल करती है, मगर उसका फोन भी काम नहीं कर रहा था। फोन की भी वही हालत थी जो उसके फ्रिज की थी। दरअसल सब चीजों को वो alien ही कंट्रोल कर रहा था। Bryn डर कर कोने में जाकर बैठ जाती है। तभी उसके करीब वो alien आता है। यहाँ पर Bryn ने alien के चेहरे को गौर से देखा था, जिसे देखकर वो डर जाती है और उस alien को धक्का देकर अपने कमरे की तरफ भागती है। तभी एकदम से घर के दरवाजे में धमाका होता है जो Bryn को आकर लगा था। ये सब कुछ भी alien नहीं किया था, वो बिना हाथ लगाए उसके घर की हर चीज को कंट्रोल कर रहा था। अब जब Bryn टाउन के मॉडल की तरफ जा रही थी तो alien उस टेबल को भी गिरा देता है। तभी Bryn के हाथ में टेबल की टूटी हुई लकड़ी आती है। यहाँ पर alien जब Bryn को पकड़ने की कोशिश कर रहा था तो Bryn उस लकड़ी के टुकड़े को alien के सर में मार देती है, जिससे उस alien की वहीं पर मौत हो गई थी। ये देखकर Bryn बहुत ज्यादा डर जाती है और सारी रात उस alien की लाश के आगे बैठकर गुजार देती है। जब सुबह होती है तो Bryn alien की लाश पर चादर ढकती है और पुलिस को भी कॉल करती है, मगर उसका फोन डेड था। फोन के साथ साथ घर की सारी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस भी खराब हो चुकी थी। इसका मतलब ये सब उस alien के मरने की वजह से हुआ था, क्योंकि सब कुछ वो कंट्रोल कर रहा था। ये देखकर Bryn अब यहाँ से जाने लगती है, मगर उसकी गाड़ी भी डेड थी। अब वो सोचती है कि उसे क्या करना चाहिए। तभी उसकी नजर अपने सर पर जाती है जहाँ से खून बह रहा था। अब वो जल्दी से नहाने जाती है और तैयार होकर अपने अंदर आने वाले रास्ते के आगे एक सोफा लगाकर बंद कर देती है। दरअसल कल रात alien से लड़ाई के दौरान इसका दरवाजा alien ने ब्लास्ट कर दिया था। उसने सोफा तो लगा दिया मगर इसका कोई फायदा नहीं था। खैर फिर भी अब वो साइकिल लेकर टाउन की तरफ जाती है, जहाँ पर वो पोस्टमैन की वैन को देखती है। उसका भी बुरा हाल था, यहाँ तक कि जिस लड़की को Bryn पसंद करती थी उसका घर भी तहस नहस हो चुका था और उसके घर के बाहर बिल्कुल वैसा ही दायरा बना हुआ था जैसा हमने Bryn के घर के बाहर कहानी के शुरू में देखा था। इसके बाद वो जल्दी से पुलिस स्टेशन जाती है, जहां पर मॉड के मॉम डैड थे। मॉड की मॉम उसके मुंह पर थूक देती है। इस बात को देखकर ये अंदाजा तो हो गया होगा कि मॉड के घर वाले उससे कितनी नफरत करते थे। Bryn इस बात को समझ चुकी थी कि उसे टाउन से कोई मदद नहीं मिलने वाली, इसीलिए वो रोते हुए अपने घर वापस जाती है। मगर रास्ते में उसकी तबीयत खराब हो रही थी, उसे संभालने वाला भी कोई नहीं होता। Bryn को ये समझ आ गई थी कि उसका इस टाउन में कोई भी नहीं है और उसका घर तो alien के हमले से तबाह हो गया। इसलिए जब वो अपने सामने से गुजरती हुई बस को देखती है, उसने यहाँ से जाने का फैसला कर लिया था कि इस टाउन को छोड़कर वो हमेशा हमेशा के लिए चली जाएगी। तभी हम देख पाते हैं टाउन के सभी घरों के सामने वही एक गोल दायरा था जो हमने Bryn के घर के बाहर कहानी के शुरू में देखा। मतलब यहाँ पर भी alien का हमला होने वाला था। वो दायरा aliens ने ही बनाया था। तभी बस में बैठे Bryn पर पोस्टमैन हमला कर देता है। दरअसल वो alien के कंट्रोल में था। उसके गले में कोई ऐसी चीज थी जिससे alien का इंसानों पर कब्जा हो चुका था। alien नहीं चाहते थे कि कोई भी इंसान इस टाउन को छोड़कर चला जाए, इसलिए पोस्टमैन भी Bryn को रोक रहा था। उस बस में और भी बहुत से लोग थे जो aliens के कब्जे में थे। अब उनसे बचते हुए Bryn भागकर एक चर्च में आ जाती है, मगर वहाँ का दरवाजा बंद था। पास ही में वो एक कब्रिस्तान देखती है। अब वो उसके अंदर एक कब्र के पास जाती है जो कि मॉड की थी, यानी कि इसके बचपन की दोस्त मर चुकी थी, जो कि Bryn की गलती की वजह से मरी थी और इसीलिए टाउन के सभी लोग इससे नफरत करते थे, खास तौर पर मॉड के मॉम डैड। कहानी में एक पहलू तो क्लियर हो गया, मॉड मरी हुई थी जिसकी वजह Bryn खुद थी, इसीलिए वो अपने दोस्त को खत लिखती रहती कि वो उसे माफ कर दे, वो बहुत शर्मिंदा है। तभी Bryn की नजर जब आसमान पर जाती है तो देखती है हर तरफ काले बादल छा गए हैं। आसमान पर बहुत सारी alien स्पेसशिप थे। वो डर कर जब वहाँ से भागती है तो आगे वो उसी लड़के के घर पहुँचती है जिसको वो पसंद करती थी। वहाँ पर और भी बहुत से लोग थे जो सभी आसमान की तरफ हाथ ऊपर करके खड़े हुए थे। उन सब के गले के अंदर भी वही चीज थी जो हमने पोस्टमैन के गले के अंदर देखी। इसका मतलब इन पर भी aliens का कब्जा था। आगे जब Bryn अपने घर पहुंचती है तो देखती है उस alien की लाश अब भी वहीं पर पड़ी थी जिसको इसने मारा था। उसके मुंह से अजीब सा लिक्विड निकल रहा था। जब वो आसमान पर दोबारा देखती है काले बादल चारों तरफ थे। Bryn समझ चुकी थी कि aliens का हमला दोबारा होने वाला है, इसलिए वो डरने के बजाय aliens का मुकाबला करने की तैयारी में लग जाती है। घर के अंदर जाकर वो एक लाइटर उठाती है और साथ ही एक कटर पानी को उबलने उसने चूल्हे पर रख दिया था। फिर खिड़कियां दरवाजे सभी बंद कर देती है। उसके घर के बाहर वाला दरवाजा जो टूटा हुआ था वहाँ पर वो एक चादर कीलों से लगा देती है। थोड़ी देर बाद कीलें जो इसने ठोकी थी खुद ही बाहर निकलकर गिर जाती हैं, क्योंकि यहाँ पर अब aliens आ चुके थे। सबसे पहले वो अपने साथी alien की लाश को खींचते हैं जिसे Bryn ने मार दिया था। ये देखकर Bryn घर के बेसमेंट में जाकर छुप जाती है। तभी एक दूसरा alien इसके घर में दाखिल होकर इसके पास बेसमेंट में आ गया था। वो उस alien को कैंची उठाकर मारना चाहती थी, लेकिन उसके अंदर जो ताकत थी वो हर चीज को अपनी तरफ खींच सकता था, इसीलिए वो कैंची को भी खींच लेता है। Bryn के हाथ में मॉड और उसकी जो तस्वीर थी उसे भी alien ने अपनी तरफ खींच लिया था और उसे बहुत ही गौर से देख रहा होता है। इसी बात का फायदा उठाकर Bryn वहाँ से भाग गई थी और वापस ऊपर आ जाती है। तभी ऊपर उसे एक छोटा alien दिखाई देता है। था तो वो छोटा, मगर उसके हाथ बहुत लंबे थे। वो Bryn को अपने हाथों से पकड़ने की कोशिश कर रहा था। Bryn उससे अपने आप को छुड़वाती है और खोलता पानी जो इसने उबलने रखा था उस छोटे alien पर डाल देती है, मगर उस alien को इससे कुछ भी नहीं हुआ था। अब Bryn अपने बाथरूम में छुप गई थी, लेकिन वो alien इतना तेज था बाथरूम के दरवाजे को भी अपने हाथों से चीर फाड़ कर देता है। तभी Bryn अब खिड़की के रास्ते वहाँ से भागने की कोशिश करती है। जल्दी से alien ने उसकी टांगों को पकड़ लिया था। Bryn झाड़ू उठाकर उस alien को मारती है। लड़ाई के दौरान झाड़ू का डंडा भी टूट जाता है। अब उसी टूटे हुए डंडे को Bryn उस alien के कंधे में मारती है, उसे अलमारी से लटका दिया था। फिर उसके सर में अलमारी का दरवाजा देकर मारती है। इतनी कोशिश के बाद आखिरकार उसने उस alien को मार दिया था। Bryn जब बाहर आती है तो एक और alien उसका इंतजार कर रहा था, जिसके अब हाथों के साथ साथ टांगे भी बहुत लंबी थी। यहाँ पर Bryn कुछ समझ नहीं पाती। तभी पीछे से पोस्टमैन आकर उसे अपने साथ ले जाता है, जो कि अब भी aliens के कंट्रोल में था। बाहर जो alien था वो इशारे से अपने साथियों को यहाँ पर बुलाता है। aliens का स्पेसशिप वहाँ पर आ चुका था, जो कि अब Bryn को अपने साथ ले जाना चाहते थे, क्योंकि वो उनके साथियों को मार रही थी। तभी जब स्पेसशिप से सफेद रोशनी नीचे की तरफ आती है तो उस रोशनी की तरफ Bryn पोस्टमैन को धक्का दे देती है, लेकिन कुछ देर के बाद वो वापस जमीन पर आकर गिर जाता है। यहाँ पर मतलब साफ था, वो alien सिर्फ Bryn को ही यहाँ पर लेने आए थे। लंबी टांगों वाला alien भी Bryn के पीछे था, वो उसके घर के ऊपर चढ़ जाता है। तभी जल्दी से Bryn अपनी गाड़ी में जाकर छुप गई थी, लेकिन alien वहाँ पर भी आ चुका था। Bryn जल्दी से गाड़ी से बाहर आती है और उस alien को गाड़ी में ही बंद करके उस पर जलता हुआ लाइटर छोड़ देती है, जिससे गाड़ी में बहुत बड़ा धमाका होता है। वो alien भी ब्लास्ट होने की वजह से मर गया था, मगर अब भी aliens के स्पेसशिप से निकलने वाली सफेद रोशनी Bryn का पीछा कर रही थी। वो भागते हुए अपने घर के अंदर आ जाती है। तभी उसे अंदर एक और alien मिलता है, जो पहले बेसमेंट में इसके पीछे आया था, जो उसे मारने की बजाय उसकी तस्वीरों को गौर से देख रहा था। तभी पीछे से Bryn उस alien पर हमला करने का सोचती है, लेकिन alien को इस बारे में पता चल चुका था, इसलिए वो Bryn पर हमला करके उसे दूर फेंकता है। और अब एक लाल रोशनी Bryn के घर के अंदर आती है, जिसने उसे फ्रीज कर दिया था, यानी कि वो वहाँ पर जम गई थी। अब alien उसके पास आता है और अपने मुंह से अजीब सी चीज निकालता है। दरअसल ये एक पैरासाइट की तरह काम करता था। इन aliens का ये एक हथियार था जिसको वो उसके मुंह में डाल देता है। इस तरह वो दूसरे लोगों की तरह Bryn को भी कंट्रोल कर सकता था। मतलब जितने भी लोग aliens के कंट्रोल में थे उन सब के गले में यही पैरासाइट था। तभी Bryn जाग जाती है। देखने में ऐसा लग रहा था कि जैसे वो सपने से जागी हो। असल में अब वो पैरासाइट Bryn के जिस्म पर हावी हो चुका था। उसके दिमाग को पूरी तरह से उसने अपने कंट्रोल में कर लिया था। Bryn को उसने उसके सपनों की दुनिया में फंसा दिया था, जहाँ पर वो अपने टाउन वाली दुनिया और मॉड के साथ जिंदगी गुजारेगी। जब वो अपने सामने मॉड को देखती है तो उसे सॉरी करती है कि वो उसे माफ कर दे। तभी यहाँ पर Bryn को ये बात समझ आती है कि ये सिर्फ उसका एक सपना है, असलियत में तो उसकी दोस्त मॉड मर चुकी है। इसीलिए वो अपने हलक में हाथ डालकर उस पैरासाइट को निकाल देती है जो उस alien ने उसके गले में डाला था। ऐसा करते ही वो अपनी असल दुनिया में होश में आ गई थी। अब जैसे ही वो उस पैरासाइट को जमीन पर गिराती है, उस पर ऊपर से ऑरेंज लाइट पड़ती है, जिससे उस पैरासाइट को एक नया जिस्म मिल रहा था जो कि Bryn का था। आसमान पर aliens के बहुत से स्पेसशिप थे, हर कोई अपना काम कर रहा था। यहाँ पर हमें उन स्पेसशिप से निकलने वाली रोशनियों के बारे में पता चलता है। सफेद रोशनी इंसानों को ऊपर खींचने के लिए थी, लाल फ्रीज करने के लिए, जबकि ऑरेंज एक नया जिस्म बनाने के लिए थी। अब जो उस पैरासाइट से alien Bryn बनी थी। वो असल Bryn पर चाकू से हमला कर देती है, जिससे वो नीचे गिर जाती है और तभी सफेद रोशनी उसे ऊपर स्पेसशिप में ले गई थी, जहाँ पर ढेर सारे aliens थे। वो उसके दिमाग पर उंगली रखकर उसकी यादों को जानना चाहते थे। इससे हमें भी यहाँ पर पता चलता है कि उसके साथ उसकी पुरानी जिंदगी में क्या हुआ था, सारा टाउन उससे नफरत क्यों करता था और उसकी दोस्त आखिर मरी कैसे थी। तो असल में हुआ कुछ यूँ था, बचपन में Bryn और मॉड का झगड़ा हो गया। मॉड Bryn को धक्का दे देती है, जिसके बदले में Bryn ने एक पत्थर उठाकर मॉड को मार दिया और उसकी मौके पर ही मौत हो गई। बड़ी Bryn अपने ख्यालों में छोटी Bryn को खत लिखने से भी बार बार मना करती थी ताकि उसकी जिंदगी आगे बढ़ पाए, उसे पुरानी यादें याद ना आए। सब कुछ जानने के बाद aliens ये फैसला करते हैं कि Bryn को वो उसकी दुनिया में वापस भेज देंगे। तभी वो उसे दोबारा नीचे फेंक देते हैं। वो वापस आकर अच्छा महसूस कर रही थी। उसने अपनी दुखी यादों को भुला दिया और aliens का मुकाबला किया। हम देखते हैं Bryn हंसी खुशी अपनी जिंदगी गुजार रही है। सारा टाउन अब उससे अच्छे से बात भी करता है। जिस लड़के को वो पसंद करती थी वो भी उसके साथ अब ठीक हो गया था। वो एक पार्टी में नाच रही होती है, उसके साथ एक लड़की भी थी। Bryn की जिंदगी बिल्कुल ऐसी थी जैसी उसने चाही। आसमान पर अब भी alien स्पेसशिप घूम रहे थे। ऐसा हो सकता है कि aliens का अभी भी पूरे टाउन पर कंट्रोल हो और उन्होंने Bryn की यादों को जानने के बाद उसके मुताबिक सब कुछ ठीक कर दिया, क्योंकि Bryn ही इकलौती थी जिसने उन aliens का मुकाबला किया था। तो यहाँ पर film के नाम के मुताबिक कहानी भी क्लियर हो जाती है, no one will save you. यहाँ पर तुम्हें कोई नहीं बचाएगा, तुम्हें अपनी मदद खुद करनी है। Bryn को किसी ने भी नहीं बचाया था, टाउन के किसी इंसान ने उसकी मदद नहीं की, तभी मुसीबतों का उसने खुद मुकाबला किया। और इसी के साथ इस film की एक कहानी भी यहीं पर खत्म हो जाती है।